Review शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप वीडियो पूरा देखें तो ही आपको सारे डाउट्स क्लियर होंगे इस कॉलेज के रिगार्डिंग, जिसका नाम है Haldia institute of technology. Video को अंत तक मस्ट देखना, तभी आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सौरभ। तो आज मैं आपके लिए रिव्यू लेकर आया हूँ वेस्ट बंगाल के अंदर लोकेटेड एक बहुत ही अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज का, जहाँ आपको एडमिशन मिले तो आप डेफिनेटली उसमें एडमिशन ले सकते हैं। जी हाँ, इस कॉलेज का नाम है Haldia institute of technology. ये आपको हल्दिया मेदिनीपुर में लोकेटेड है। काफ़ी अच्छी कॉलेज है, आपको बहुत बड़ा कैंपस आपको देखने को मिल जाता है। काफ़ी अच्छा मतलब हर फैसिलिटी आपको दिया गया है, अदर करिकुलर एक्टिविटीज़ से लेकर सारा चीज़ आपको इसमें कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी कॉलेज है। बात करते हैं इस कॉलेज का कुछ फैक्ट्स के बारे में। तो इस कॉलेज को जी हाँ एन I R F ranking भी प्राप्त है, जो इसका 174 N I R F ranking. कुछ गिने गिन चुने कॉलेज जो कि Wbjee के थ्रू आते हैं उनको N I N I R F ranking प्राप्त है। बाकी जैसे I am को एन I R F ranking प्राप्त है, हेरिटेज को N I R F ranking प्राप्त है, उसी प्रकार हल्दिया में। लेकिन हल्दिया का N I R F ranking इन बाकी दोनों कॉलेज से सबसे टॉप में है। बात करें इस कॉलेज की फ़ीस की, तो इस कॉलेज का फ़ीस आपको अराउंड 3,95,000 में आपकी 4 साल की कोर्स कंप्लीट हो जाती है। अगर आप हॉस्टलशिप लेते हैं तो आपका 4,95,000 यानी 1 लाख एक्स्ट्रा आपको देना पड़ जाएगा हॉस्टल के लिए, अगर आप हॉस्टल लेके इस कॉलेज में पढ़ना चाहते हैं तो। ये मैंने बस रूम रेंट बताया है, बाकी फूडिंग का अलग से आपको देना पड़ जाता है। चलिए बात करते हैं कट ऑफ्स की। तो पहले मैं बता दूं, 2020 में जो काउंसलिंग हुआ है उसमें कट ऑफ्स इसका काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड कट ऑफ्स रहा है इस बार के जितने भी कॉलेज है Wbjee के थ्रू उसमें। लेकिन मैं आपको आपके सहूलियत के लिए मैं आपको 2019 में के हिसाब से कट ऑफ आपको बताऊंगा, जो कि आपको लगा कि आपको अगर इतना रैंक के बीच में है तो आपको मिल सकता है। तो सी एस सी के लिए आपको सिक्स टू सेवन थाउजेंड के अंदर आपको रैंक करना पड़ता है अगर आपको इसमें कंप्यूटर साइंस चाहिए Haldia institute of technology में। <clears throat> इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए आपको 9000 से लेकर 10,000 के बीच में रैंक करना पड़ता है तो आपको ये कॉलेज मिल जाता है। और ई सी चाहिए तो ट्वेल्व के से लेकर थर्टीन के तक आपको स्कोर करना पड़ता है तो आपको ई सी मिल जाएगा। इलेक्ट्रिकल के लिए आपको सेवनटीन के टू एटीन के, सिविल के लिए ट्वेंटी एट के टू ट्वेंटी नाइन के, केमिकल के लिए ट्वेंटी टू के से ट्वेंटी थ्री के, फूड टेक्नोलॉजी के लिए थर्टी टू के से थर्टी थ्री के के बीच में।
बात करें कौन ब्रांचेस इसमें सबसे बेस्ट है, तो आपको बता दूं इसमें अगर आपको सी एस मिल रहा है, आई टी मिल रहा है, ई सी मिल रहा है तो आप ले सकते हैं। उसके अलावा आपको अगर केमिकल इंजीनियरिंग और फूड टेक्नोलॉजी मिल रहा है तो भी आप ले सकते हैं। एक और बात, सबसे अच्छी placement इस कॉलेज में आपकी होती है केमिकल इंजीनियरिंग की और फूड टेक्नोलॉजी की, क्योंकि ये कॉलेज ऐसे जगह पे लोकेटेड है जहाँ पे बहुत सारे केमिकल इंडस्ट्रीज़ अवेलेबल रहते हैं, जिसके कारण वो बच्चे को रिक्रूटमेंट के लिए ले जाती है। आपकी 95% चांसेस है placement हो जाएगी, 95% placement हो जाता है उन बच्चों का जो मतलब इस कॉलेज में पढ़ते हैं, ठीक है। और अगर आपको सी एस मिल रहा है तो भी सही, और I T E C मिल रहा है तो केमिकल मिल रहा है, फूड टेक्नोलॉजी मिल रहा है तो आप इस कॉलेज में जाने की सोच सकते हैं। बहुत ही अच्छी कॉलेज है ये। बात करते हैं इसके प्लेसमेंट्स को लेकर, तो placement के लिए मैं <clears throat> हाईएस्ट इसका मतलब पैकेज आपको गया हुआ है 20 से 25 लाख गया हुआ है, ठीक है। और एवरेज पैकेज इसका 4.5 लैक्स गया हुआ है। बात करते हैं केमिकल इंजीनियरिंग में, सबसे ज़्यादा केमिकल इंजीनियरिंग में पैक placement करीब करीब 95% chemical engineering and food technology में हो जाता है आपका, और वही सी एस आई टी में भी 80 टू 85% आपका हो जाता है। काफ़ी अच्छी कॉलेज है, अगर आपको इसमें एडमिशन मिल रहा है तो ले सकते हैं। तो ये था आज का रिव्यू जो कि था haldia institute of technology पे एक ब्रीफ एंड अनबायस्ड रिव्यू, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ऐसे ही कॉलेज रिव्यूज़ और ऐसे ही Wbjee नोटिफिकेशन के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।